हेलो दोस्तों, Manjeet Vle चैनल में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम जानेंगे pm kisan samman nidhi instalment का पैसा आपका भी स्टॉप हो जाता है या आपका फर्स्ट इंस्टॉलमेंट का पैसा स्टॉप हो जाता है या आपको सेकंड इंस्टॉलमेंट का पैसा स्टॉप हो जाता है या आपको पंद्रहवीं इंस्टॉलमेंट का पैसा नहीं मिला है। और दोस्तों आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि आपको जो इंस्टॉलमेंट स्टॉप हो गई है, आपको पैसा नहीं मिला है और एलिजिबिलिटी आपका सब कुछ ओके है, लैंड सीटिंग ओके है, ई के वाई सी ओके है, आधार कार्ड सीटिंग ओके है, सब कुछ ओके होने के बाद भी आपको किस्त नहीं मिलती है। और दोस्तों आप मायूस हो जाते हैं और आप टेंशन में आ जाते हैं कि हमारा एलिजिबिलिटी सब कुछ ओके है, pm kisan samman nidhi स्टेटस सब कुछ ओके है, फिर भी हमें इंस्टॉलमेंट का पैसा क्यों नहीं मिला है। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको कंप्लीट जानकारी देंगे कि आपका एलिजिबिलिटी ओके है तब भी आपको pm kisan samman nidhi का पैसा क्यों नहीं मिला है। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। दोस्तों सबसे पहले आपको इस पोर्टल पे आ जाना है, P M Kisan dot government dot in portal पे आ जाना है। जैसे कि इस पोर्टल पे आएंगे, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे और स्क्रॉल डाउन करने के बाद में यहाँ से अपना जो बेनिफिशियरी स्टेटस होता है करंट का, उसका चेक करेंगे। पहले बेनिफिशियरी स्टेटस को हम चेक करते हैं, उसके बाद में हम पीएफएमएस को चेक करेंगे कि हमारा पीएफएमएस रिजेक्ट आ रहा है, एक्सेप्ट आ रहा है या पेंडिंग चल रहा है, और उसके बाद में हम अपना जो भी प्रॉब्लम होती है उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको बताएंगे। दोस्तों सबसे पहले आपको नो your status पे ओके कर देना है। जैसे आप इस पे ओके करेंगे तो आपको सिंपली यहाँ से रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देना है, कैप्चा डाल देना है, गेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है और उसके बाद में आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा जिससे आपने ई के वाई सी किया हुआ उस नंबर पे आपका एक वन टाइम पासवर्ड जाता है। उस पासवर्ड को आप यहाँ दर्ज कर देंगे और उसके बाद में आपका जो रजिस्ट्रेशन होता है वो लॉगिन। दोस्तों हमने एक किसान भाई का यहाँ से रजिस्ट्रेशन को ओपन कर लिया है और इनका स्टेटस में आपको देखने को मिल जाता है, एलिजिबिलिटी यहाँ से ओके आता है, लेट इंस्टॉलमेंट मिल जाता है और इनका पेमेंट मोड भी यहाँ आधार आता है। दोस्तों इन किसान भाई को फिर भी इन्हें पैसा नहीं मिलता है। 2022 का इन किसान भाई का रजिस्ट्रेशन है और इन्हें एक भी इंस्टॉलमेंट का पैसा नहीं मिला है। पहले इंस्टॉलमेंट इनके खाते में डलने को जा रही थी, उसके बाद में इनको लिख के आता है first instalment payment stop by state on request of district. दोस्तों यह मैसेज कुछ किसान भाई को आता है और यह मैसेज कुछ किसान भाई को नहीं आता है। यहाँ पे आपको और भी मैसेज प्राप्त हो जाते हैं, जैसे स्टॉप पेमेंट डुप्लीकेट अकाउंट आ जाता है या आपको पेमेंट एरर आ जाता है, पेमेंट फेल्ड आ जाता है, ऐसे भी आपको मैसेज आते हैं। कुछ किसान भाई को यहाँ भी कोई भी मैसेज नहीं आता है, ब्लैंक आता है और उन किसान भाई को समझ में नहीं आता है कि हमारा एलिजिबिलिटी ओके हो गया, pm kisan samman nidhi का पैसा नहीं मिला। दोस्तों सबसे पहले हमारा एलिजिबिलिटी आपको देख लेना है। हमारा एलिजिबिलिटी यहाँ से सब कुछ ओके आ रहा है तो हमें यहाँ से पीएफएमएस को चेक कर लेना चाहिए। दोस्तों पीएफएमएस।
क्या होता है कि हमारे जो खाता होता है dbt से एक्टिव है, एनपीसीआई सर्वर से लिंक है या नहीं है, और dbt पेंडिंग में चल रहा है या रिजेक्ट चल रहा है, तो उसे भी हमारा डेटा पता चल जाता है। उसके बाद में हम एलिजिबिलिटी में बात करेंगे कि हमारा एलिजिबिलिटी यहाँ ओके होने के बाद में पीएफएमएस रिजेक्ट है, उस फॉर्म को कैसे ठीक कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, उसके लिए आपको एक ब्राउजर ओपन कर लेना है। जैसा कि आप एक मोबाइल में एक ब्राउजर ओपन कर लेंगे तो उसके बाद में आपको यहाँ से डाल देना है pm kisan pfms डालेंगे, वैसे आपको एंटर कर देना है। अब एंटर करने के बाद में आपको यहाँ पे दो कॉलम मिलेंगे, फर्स्ट मिल जाएगा और सेकंड मिल जाएगा। आपको सेकंड नंबर पे ओके कर देना है, लास्ट पीएफएमएस रेफरेंस। तो दोस्तों जैसा कि आपने इस पर ओके किया, ओके होने के बाद में आपको यह मैसेज यहाँ से मिल जाएगा। उसके बाद में आपको इस पर क्लिक कर देना है। यदि आप मोबाइल यूज कर रहे हैं, मोबाइल पर आपको पेंसिल का आइकन आता है, उस पेंसिल के आइकन को आप क्लिक करेंगे, उसके बाद में आपका यह यूआरएल ओपन हो जाएगा। तो आपको यह स्टार स्टार आ रहा है बनके, तो आपको इसे हटा देना है और स्टार की जगह जो आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर होता है उस रजिस्ट्रेशन नंबर को आपको यहाँ दर्ज कर देना है। ठीक है, आपको रजिस्ट्रेशन नंबर दर्ज करना है, जो भी आपका रजिस्ट्रेशन नंबर होता है वो सिंपली आप यहाँ से डाल देंगे दोस्तों। ठीक है, मैं दोस्तों एग्जाम्पल के लिए डाल रहा हूँ, अपना आप रजिस्ट्रेशन नंबर को सही डालेंगे। उसके बाद में आप जैसे ही एंटर करेंगे तो आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर होगा वो ओपन हो जाएगा। दोस्तों मैंने एक किसान भाई का यहाँ से रजिस्ट्रेशन को ओपन कर लिया है। अब इनका रजिस्ट्रेशन ओपन हो जाता है तो लास्ट पीएफएमएस रेफरेंस मिल जाता है और उसके बाद में आपको यहाँ देखने को मिल जाता है कि इनका रिकॉर्ड रेडी सेंड वो पीएफएमएस जो डेट है 2023 में हो गया था। उसके बाद सेंड पीएफएमएस डेट है वो भी 2023 आ रहा था और पीएफएमएस रेफरेंस है वो इनका रिजेक्ट आ रहा है दोस्तों। ठीक है, अब इन किसान भाई का यहाँ से रिजेक्ट आ रहा है और जहाँ से हम स्टेटस को चेक करते हैं तो इनका जो एलिजिबिलिटी में आ रहा है आधार कार्ड सीडिंग यहाँ पे यस बन के आ रहा है। अब पीएफएमएस में इनका यहाँ पे रिजेक्ट बन के आ रहा है। तो ऐसे किसान भाई को pm kisan samman nidhi का पैसा नहीं मिलता है और उनकी इंस्टॉलमेंट स्टॉप हो जाती हैं और जो आने वाली किस्तें होती हैं जैसे सोलहवीं इंस्टॉलमेंट का पैसा होता है या सत्रहवीं इंस्टॉलमेंट का पैसा होता है वो उन्हें प्राप्त नहीं होती है दोस्तों। ठीक है, उसके बाद में आपको यहाँ मिल जाता है पीएफएमएस रिजेक्शन रीजन। जो रीजन है इनका पीएफएमएस रिजेक्ट हुआ है उसका रीजन क्यों हुआ है रिजेक्ट, तो उसका जो रीजन आता है UID never enable for DBT। मतलब हुआ दोस्तों आपका जो अकाउंट है उसमें dbt एक्टिव नहीं है, उसकी वजह से इनका जो पीएफएमएस होता है वो यहाँ से रिजेक्ट हो गया है। आपका पीएफएमएस रिजेक्ट हो गया है तो उसका भी रीजन होता है कि UID never enable for DBT। UID की तरफ से आपका जो अकाउंट होता है उसमें आधार कार्ड लिंक नहीं है या dbt एक्टिव नहीं है या एनपीसीआई सर्वर से एनपीसीआई, एनपीसीआई लिंक नहीं है, उस वजह से आपका यहाँ से रिजेक्ट कर दिया गया है दोस्तों। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पे और भी किसान भाई को मैसेज आता है रिजेक्ट होने का, इन किसान भाई को dbt नेवर इनेबल आ रहा है, कुछ किसान भाई को यहाँ पे डीएक्टिव आ जाता है, कुछ किसान भाई को यहाँ पेंडिंग आ जाता है, कुछ किसान भाई को यहाँ करेक्शन आ जाता है, कुछ किसान भाई को और भी अदर मैसेज शो करता है। दोस्तों यह मैसेज सब अलग होते हैं और अलग होने का मतलब सबका एक ही होता है कि आपका जो खाता है वो dbt से लिंक नहीं है, उस वजह से आपको यह मैसेज यहाँ प्राप्त हो रहे हैं दोस्तों, ठीक है। जैसा कि दोस्तों आप जान सकते हैं कि यदि आपका रिजेक्ट आ रहा है तो आपका dbt एक्टिव नहीं है, dbt आपको एक्टिव कराना है। और dbt एक्टिव कराने के लिए आपके पास में दो कॉलम है। सबसे फर्स्ट नंबर पे आपको आता है जिस बैंक में आपका अकाउंट है उस बैंक में आपको जाना है। जाने के बाद में आपको वहाँ आधार कार्ड सीटिंग करा देना है। आधार कार्ड सीटिंग के साथ साथ आपका जो dbt होता है वो एक्टिव हो जाएगा, ठीक है। एक्टिव होने के बाद में आपका जो dbt एक्टिव हो जाता है तो उसके बाद में pm kisan पोर्टल पे आपको वन मंथ, कम से कम एक महीना लग जाता है, वन मंथ आपको लग जाता है अपडेट होने में, ठीक है। कुछ किसान भाई को यहाँ दो दो मंथ लग जाते हैं, कुछ किसान भाई को यहाँ चार चार मंथ लग जाते हैं। इसलिए आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि हमें एक मंथ हो गया है, दो मंथ हो गया है और हमारा pm kisan पोर्टल पे अपडेट नहीं हुआ दोस्तों, ठीक है। यदि आपका uid नेवर आ रहा है तो न्यू अकाउंट ओपन करा सकते हैं। आप इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में अपना न्यू अकाउंट ओपन करा लेंगे तो उसके बाद में आपका वन मंथ या दो मंथ के बाद में pm kisan पोर्टल पे अपडेट हो जाएगा और आपका यहाँ रिजेक्ट आ रहा है तो रिजेक्ट के बाद में आपका यहाँ पे एक्सेप्ट आने लगता है, ठीक है। आपको ऐसा मैसेज आ जाता है एक्सेप्ट, ठीक है। तो एक्सेप्ट का मतलब होता है आपका pfms एक्सेप्ट हो गया, आपके खाते में dbt एक्टिव हो गई, आपको टेंशन लेने का जरूरत नहीं है। अब कुछ किसान भाई को यहाँ पेंडिंग लिख के आता है, ठीक है। आपको यहाँ पे uid नेवर इनेबल आ रहा है, इसकी जगह पे उनको पेंडिंग आता है। तो पेंडिंग आ रहा है तो उन किसान भाई को भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है क्योंकि उनका जो करेक्शन है ऑलरेडी हो गया है। अब कुछ दिन के बाद में pm kisan पोर्टल पर भी अपडेट हो जाएगा और यहाँ साइट पर भी इनका एक्सेप्ट लिख के आ जाएगा दोस्तों, ठीक है। जैसे कि दोस्तों आप इसमें देख सकते हैं कि इनका जो एलिजिबिलिटी होता है वो सब कुछ ओके होता है, आधार कार्ड सीटिंग होता है और ई के वाई सी ओके होता है, लैंड सीडिंग का सत्यापन ओके होता है, आधार का और जो पेमेंट मोड है यहाँ भी आधार आ रहा है, reason up to not process में इन्हें कोई भी मैसेज नहीं प्राप्त हो रहा है। तो जैसा कि आप जान सकते हैं आपका जो एलिजिबिलिटी होता है सब कुछ ओके होता है, आपका ओनली pfms यहाँ से रिजेक्ट होता है। या आपको dbt की प्रॉब्लम होती है यदि आपका पेमेंट नहीं आया है और आपका एलिजिबिलिटी सब कुछ ओके है तो आपका आपका जो खाता है उसमें dbt एक्टिव नहीं है, उस वजह से आपको pm kisan samman nidhi का पैसा नहीं मिला है। कुछ किसान भाई ऐसे हैं जिनका जो खाता है ग्रामीण बैंकों में है, जैसे कि ग्रामीण बैंक होती है उसमें dbt की सुविधा बहुत जल्दी नहीं होती है, उसमें dbt एक्टिव नहीं हो पाता है। तो ऐसे किसान भाई को pm kisan samman nidhi का लाभ नहीं मिलता है और उनका इंस्टॉलमेंट स्टॉप हो जाता है, स्टेट गवर्नमेंट से हो जाता है या डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट से हो जाता है या ब्लॉक से स्टॉप हो जाता है, या उनका स्टॉप होने का कारण आता है कि डुप्लीकेट अकाउंट आता है या अकाउंट करेक्शन रिक्वायर्ड आता है या dbt इनएक्टिव आता है, ऐसे निरे मैसेज आपको प्राप्त होते हैं। तो दोस्तों यदि आपका पेमेंट नहीं आ रहा है और आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, पहले आपको pfms चेक कर लेना। यदि आपको पी में भी कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो सबसे पहले आपको न्यू अकाउंट ओपन करा लेना है, ठीक है। न्यू अकाउंट आप ओपन करा लेंगे, पोस्ट ऑफिस में जाना है, पीएम किसान वाला आपको अकाउंट ओपन करा लेना है। अकाउंट ओपन कराने के बाद में आपको पीएम किसान पोर्टल पे कुछ भी अपडेट नहीं करना। अकाउंट ओपन कराने के बाद में आपको एक दो मंथ के बाद में पीएम किसान स्टेटस को दोबारा से चेक करेंगे तो उसके बाद में आपका यहाँ से अपडेट हो जाता है। अपडेट होने के बाद पीएफएमएस चेक करेंगे तो आपका यहाँ से एक्सेप्ट हो जाएगा। और उसके बाद में जो भी इंस्टॉलमेंट का पैसा आपका रुका होता है, चाहे आपका एक इंस्टॉलमेंट का पैसा रुका हो या दो इंस्टॉलमेंट का पैसा रुका हो, सभी इंस्टॉलमेंट का पैसा मिल जाता है। जैसा कि इन किसान भाई को पहले इंस्टॉलमेंट का पैसा नहीं मिला है और 2022 से इनका जो इंस्टॉलमेंट है वो रुका है, तो ऐसे किसान भाई को 2022 की इंस्टॉलमेंट का पैसा मिलेगा, प्लस 2023 की इंस्टॉलमेंट का पैसा मिलेगा और प्लस 2024 की जो इंस्टॉलमेंट डलने को आ रही है वो भी इन्हें पैसा मिल जाएगा। समथिंग तीन तीन किस्तें आती हैं एक से एक साल में, तो छः किस्तें और एक 2024 में इंस्टॉलमेंट किस्त आएगी तो समथिंग इन्हें सात किस्त का पैसा मिलेगा। मतलब दोस्तों यह हुआ है इन किसान भाई का। यदि यह किसान भाई न्यू अकाउंट ओपन करा लेते हैं तो इन्हें चौदह हज़ार रुपये का जो लाभ होता है सीधे इनके खाते में जाएगा, यदि इन्होंने न्यू अकाउंट ओपन करा लिया तब दोस्तों, ठीक है। यदि आपका इंस्टॉलमेंट स्टॉप हो गया है तो भी आपको न्यू अकाउंट ओपन कराना है। यदि आपका पीएफएमएस रिजेक्ट हो गया है तब भी आपको न्यू अकाउंट ओपन करा लेना है। यदि आपका एलिजिबिलिटी ओके आ रहा है, पीएफएमएस यहाँ से एक्सेप्ट भी आ रहा है, तब भी आपको न्यू अकाउंट ओपन करा लेना है। क्योंकि दोस्तों जो pm kisan samman nidhi का जो पैसा रुकता है वो dbt के माध्यम से डलता है। यदि आपका dbt एक्टिव नहीं होता है तो आपका जो पैसा होता है वो स्टॉप हो जाता है। यदि दोस्तों आपके स्टेटस में और भी कोई प्रॉब्लम आती है, लैंड सीडिंग की समस्या आती है, ई के वाई सी की समस्या आती है, या आधार कार्ड सीडिंग की समस्या आती है, या अकाउंट करेक्शन रिक्वायर्ड आता है, या डुप्लीकेट अकाउंट आता है, या रिकॉर्ड नॉट फाउंड आता है, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपना मैसेज जरूर छोड़ें और उस मैसेज के जवाब आपको हंड्रेड परसेंट दिया जाता है। और दोस्तों वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, उसके लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत दोस्तों।